हेलो दोस्तों, welcome back to Wings of Fire Hindi. आज की book summary the art of being alone book के चैप्टर नंबर फोर की है। इस बुक के सारे चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। Chapter number four, the love for solitude. Wayne Dyer ने एक बार कहा था, you can't be lonely if you like the person you are alone with. मतलब आप कभी भी अकेले नहीं हो सकते हैं अगर आप उस पर्सन को पसंद करें जिसके साथ आप अकेले हैं। ऑथर कहती हैं कि मैं विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि मेरा इतना कहना इस पार्ट को ख़त्म करने के लिए इनफ है, लेकिन जैसा कि आप सेल्फ हेल्प बुक पढ़ रहे हैं, जब तक मैं आपको ये विश्वास ना दिला दूं कि अकेला रहना अच्छा होता है, तब तक आप भी इन बातों का विश्वास नहीं करेंगे। इसलिए मैं ऐसा नहीं करूंगी। क्या आप जानते हैं क्यों? क्योंकि यही हमारी प्रॉब्लम है कि हम चाहते हैं कि कोई दूसरा हमें किसी चीज़ पर विश्वास दिलाए, हमारा हाथ पकड़कर हमें रास्ता दिखाए, लेकिन जब लोग हमें बीच रास्ते में छोड़कर चले जाते हैं तब हम खुद को खोया हुआ महसूस करते हैं, जैसे कि सब अंधेरा और डरावना है। पर हमें सिर्फ ये रियलाइज़ करना है कि अगर हमें अपनी मंजिल पे पहुंचना है तो हमें खुद ही चलना पड़ेगा, क्योंकि सबके गोल्स और उनके रास्ते अलग-अलग होते हैं, इसीलिए वो एक जैसे रास्ते पर आपके साथ नहीं चल सकते। आप अपनी जर्नी में बहुत से अच्छे लोगों से और बुरे लोगों से भी मिलेंगे, पर कभी ना कभी वो अपने गोल पर पहुंचने के लिए अपने रास्ते बदल ही लेंगे। जैसा कि मैंने कहा कि सबके रास्ते अलग-अलग होते हैं और एंड में आप अकेले रह जाओगे। चॉइस हमारी है कि हमें बीच रास्ते में रुककर उनके लिए चिल्लाना और रोना है, या हम अपने गोल को अचीव करने के लिए चलते रहेंगे और अपने सपने के नज़दीक जाएंगे। दोनों ही केसेस में हम अकेले होंगे। लोगों के पीछे रोना है या अपने गोल्स को हासिल करना है, दोनों ही चॉइसेस हमारे हाथ में होती हैं। ऑथर ने अपनी स्टोरी बताते हुए बताया कि मैं फिफ्थ ग्रेड्स के बाद किसी भी स्कूल में दो साल या दो साल से अधिक नहीं रुकी। मैं कॉलेज तक स्कूल बदलती रही। इंट्रोवर्ट और खुद पर कम विश्वास होने की वजह से मेरे लिए फ्रेंड्स बनाना टफ था। तभी फाइनली मैंने एक फ्रेंड बनाई जो बाद में मेरी बेस्ट फ्रेंड भी बनी, लेकिन बाद में मुझे फिर स्कूल छोड़कर जाना पड़ा। मेरी ट्वेल्थ में भी बहुत अच्छी फ्रेंड्स थी, लेकिन स्कूल ख़त्म होने के बाद कॉलेज जाने के लिए मुझे अपने होम टाउन से जाना पड़ा। चार पाँच महीने के लिए मेरी अच्छी दोस्त रही। मुझे फर्स्ट टाइम लगा कि मुझे बेस्ट फ्रेंड मिल गई, लेकिन तभी मैं बीमार पड़ गई और मुझे घर जाना पड़ा। पंद्रह दिन बाद जब मैं वापस आई तो मैंने देखा कि मेरी बेस्ट फ्रेंड ने मुझे रिप्लेस कर दिया था किसी और के साथ। तभी मैंने उसे कहा कि या तो वो मुझे चूज़ करे या उसे। बाकी आंसर तो आप इमेजिन कर ही चुके होंगे कि क्या हुआ। मैं तीन चार महीनों के लिए अकेली हो गई। उस चार महीने के गैप के बाद मैं कई लोगों से मिली जो कि मेरे लिए बहुत ही अमेजिंग और इम्पोर्टेंट बन गए, जिनका नाम गर्ल गैंग था, जिन्हें मैं आज भी मिस करती हूँ। इन गर्ल्स ने मुझे एहसास करवाया कि एक गर्ल दूसरी लड़कियों के लिए क्या कर सकती है। What one woman do to uplift other woman. Author कहती हैं कि मैं वापस अपने पॉइंट पर आती हूँ, जब कॉलेज लाइफ ख़त्म हुई तो ये सब कुछ ख़त्म हो गया, वरना मैं मानती थी कि distance can't come between true friendship, जैसा कि सोशल मीडिया गुरु भी कहते हैं। हम काफ़ी टाइम तक कॉन्टैक्ट्स में रहे, लेकिन कुछ टाइम बाद हम सब बिज़ी हो गए। अगर एक दूसरे से बात करने के लिए टाइम निकाल भी लेते थे तो बहुत कुछ बदल गया था। हमारा प्रोफेशन, हमारा एनवायरनमेंट एंड इवन प्रायोरिटीज़ भी। उन लोगों को मिस करना जो हमें अच्छा फील करवाते थे, हंसाते थे, जोक करते थे, अब हमारे साथ नहीं हैं, अब हम उनसे कभी नहीं मिल पाएंगे। ये चीज़ लोनलीनेस को और भी ज़्यादा बढ़ाती है। ऑथर कहती हैं कि मैं अपने वर्ड्स पर फिक्स रहूँगी, अकेलापन और अकेले होना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। इसलिए मैंने रियलाइज़ किया कि सबकी लाइफ में लोग आते हैं और जाते हैं, कुछ अच्छे के लिए, कुछ बुरे के लिए। और अगर आप नहीं समझे तो मैंने बताया था कि great web series and movies on friendship and romance को देखकर हम ये मानने के लिए मजबूर हो गए हैं कि कुछ है जो हमेशा रहेगा। इसलिए जब हमारा कोई दोस्त या पार्टनर हमें छोड़कर जाता है तो हम अकेला और अधूरा फील करते हैं, क्योंकि हम मान चुके हैं कि कुछ लोग हैं जो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमारे साथ रहेंगे। लोग एम्बुलेंस नहीं हैं जो जब चाहो हमारे पास अवेलेबल होंगे। उनकी अपनी लाइफ में भी अपने बहुत से काम हैं, उनकी भी एक फैमिली है, उन्हें भी अपना करियर बनाने के लिए है। और यही एक हार्श रियलिटी है जो मैंने फेस करी है। मैंने कुछ टाइम तक सैड और लोनली फील किया, लेकिन तभी मैंने रियलाइज़ किया कि ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें लाइफ में फेस करनी ही पड़ेंगी। आपको उन लोगों को बाय बोलना ही पड़ेगा जिनसे आप अलग नहीं होना चाहते। तभी मैंने पहले भी कहा था कि लोनलीनेस लाइफ की जर्नी का एक पार्ट है। मैं ये नहीं कहती कि फ्रेंडशिप या करियर में से किसी एक को चूज़ करो, लेकिन ये चीज़ें ऑटोमेटिकली हो जाती हैं। हाँ, कुछ लोग होते हैं जिन्हें करियर प्लस फ्रेंडशिप दोनों मिल जाती है, बट रियल लाइफ में ऐसा बहुत रेयर होता है। फॉर एग्जाम्पल, मेरी एक फेवरेट वेब सीरीज़ थी फ्रेंड्स। अगर आप इस सीरीज़ को देखेंगे तो इसमें छः फ्रेंड्स होते हैं जो कि हमेशा एक दूसरे के साथ फ़न करते हैं, हमेशा कॉफ़ी शॉप में बैठे रहते हैं, but in reality it's not possible. हमारी एक जॉब है, हमारा करियर है और भी कई चीज़ें हैं जो हमें देखनी है। तो चलो इससे हम एक नया बिलीफ बनाते हैं। आप लोगों से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो आपके साथ हमेशा रहेंगे। हमारी जनरेशन में फॉरएवर का मतलब यही रह गया है कि अपने फ्रेंड्स को फॉलो करना और उनकी पोस्ट पर कमेंट, लाइक और शेयर करना और उनको अपनी फ्रेंड लिस्ट में रखना। और अगर इससे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हो तो खुद को हर्ट करने के लिए तैयार रहें। Just realise one simple truth, you are on your own now. आपका सिर्फ अपनापन ही अपना है, इसके अलावा आपके साथ कोई भी हमेशा नहीं रहेगा। लोग हमेशा आपकी देखभाल नहीं कर सकते। तो यदि आपके पास कोई अच्छे लोग भी हैं तो उन पर डिपेंडेंट मत बनो। आपको अपने दिल में अपने लिए जगह बनानी है ताकि आपको अपना साथ प्यारा और सेफ लगे। अगर आप अकेले अपनी जर्नी को कंप्लीट करना चाहते हैं तो एक चॉइस ये भी बनाइए कि उस इंसान से प्यार करिए जिसके साथ आप हमेशा हैं, मतलब खुद से प्यार कीजिए।
जब आप खुद से प्यार करेंगे तो आपको अपनी जर्नी एक दावत की तरह लगेगी। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि खुद के साथ रहने में एक अलग सी फ्रीडम है। आप साथ होंगे एक आवाज़ के, एक ओपिनियन के, एक सोच के, जो आपकी खुद की होगी। आपको उन लोगों के अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं होना पड़ेगा जिनको आप पसंद भी नहीं करते। ऑथर कहते हैं कि आई होप कि आप समझ गए होंगे जो मैं कहना चाहती हूँ। ऑथर कहते हैं कि मैं ये नहीं कहती कि आप उन लोगों को अपनी लाइफ से दूर कर दो, ऐसा कभी नहीं करना। ऐसे लोग जो आपको प्यार करते हैं, ऐसे लोगों को ढूंढना बहुत मुश्किल होता है।
लाइक करें अगर आपको ये बातें काम की लगी होंगी। अपने व्यूज़ कमेंट करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। And finally thanks for watching.